हे जेमिनी, कैसी है आपकी एनर्जी? क्या कुछ आपके मार्च में आने वाला है, क्या कुछ रहने वाला है मार्च के एनर्जी में? यहाँ पे सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि हर कार्ड कुछ ना कुछ एनर्जी लेकर के आता है, कुछ ना कुछ ब्लेसिंग लेकर के आता है। तो अपनी वीडियो को पूरा देखिएगा और पूरा वीडियो में बने रहिएगा। तो स्टार्ट करते हैं, आपकी क्या है एनर्जीज आपके लिए मार्च के महीने में, क्या कुछ है जो आपके मार्च के महीने में रहने वाला है मिथुन राशि के लिए। Please divine, please angels guide कीजिएगा मिथुन राशि के लिए। Please divine, please angels guide कीजिएगा मिथुन राशि के लिए। तो फर्स्ट कार्ड आपका है हैंगमैन का। कुछ प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में दिखाई दे रही हैं जिनसे आप सोल्यूशन पाना चाहते हो, पर आ, कहीं ना कहीं सोल्यूशन नहीं मिल पा रहे हैं। तो अब आपके लाइफ में सोल्यूशंस आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अगला कार्ड है हाई प्रीस्टेस। यस, सोल्यूशंस तो आपको मिलेंगे, लेकिन इनर विजडम से। जितना अपने आप पर विश्वास बना के रखोगे उतनी ही जल्दी आपको आपके सोल्यूशन मिल जाएंगे। द मून का कार्ड है अगला, ten of sword, queen of wands. Bottom में कार्ड है नाइन ऑफ पेंटिकल का। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे जो आपके लिए मार्च के महीने में एनर्जी मिल रही है कि आप जो है ना अपनी पावर को क्लेम कर रहे हो, ठीक है। अभी तक आप बहुत ही हैंग्ड रहे हो, कहीं ना कहीं आप अकेले ही जर्नी में चलते रहे हो, पुरानी चीज़ों को let go नहीं कर पाए। कुछ कुछ ऐसी एनर्जी आपकी लाइफ में थी जिनसे आप आ, कहीं ना कहीं मैनिपुलेट हो गए, उस दूसरों की बातों में आकर के फैसले लिए, और फैसले लेने में कई बार आपको उस चीज़ में फिर लॉस का सामना करना पड़ा, धोखे का सामना करना पड़ा। लेकिन अब आपको समझ में आया कि जो मेरी इंट्यूशन कहती है वही मेरी इनर विजडम है, वही मेरी राइट है। तो अब आप अकेले चलना चाहते हो। तो मार्च की लाइफ जो मुझे यहाँ पे एनर्जी मिल रही है कि यहाँ पे आप अकेले आगे बढ़ रहे हो, आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली वर्क करोगे, खास करके कैंडल मैजिक, टैरो रीडिंग्स या फिर आ, भगवान को दिया जलाना, ऐसे वर्क आप करने वाले हो मार्च के महीने में, जहाँ पे आप अपनी पा, अपनी पावर के ऊपर वर्क करोगे कि यस ये मैं तो कर सकता हूँ, ये इसके सोल्यूशन तो मुझे पता थे, बस मैं अपनी लाइफ में उसके साथ कनेक्ट नहीं कर पाया, अपनी हायर सेल्फ के साथ। तो अब आप क्या ना हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हो। यहाँ पे आप आ, बहुत ही पावरफुल एनर्जी में रहोगे, क्योंकि बॉटम में भी नाइन ऑफ पेंटिकल का कार्ड है। तो यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि आप बहुत ज़्यादा अपनी पावर में रहने वाले हो। एक फ्रीडम की एनर्जी रहेगी आपके अंदर, बहुत अट्रैक्शन रहेगा, एक स्पार्क रहेगा, लोग आपकी तरफ देख करके अट्रैक्ट होंगे। यस, इसके अंदर तो इतना बड़ा टैलेंट था, ये तो बहुत ही बहुत ही टैलेंटेड पर्सन है, ये ऐसा कर सकती है, ऐसा कर लेती है, इसके अंदर इतनी विजडम है। तो यहाँ पे लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हुए भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, रिस्पेक्ट आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है। बस थोड़ा सा क्या है ना, अपनी लाइफ में अपने डिसीजन खुद से लेना है, ठीक है। बहुत से डिसीजन आप दूसरों की बातों में ले रहे हो, तो यहाँ पे खुद के डिसीजन खुद से लेना है, किसी और से मैनिपुलेट नहीं होना है। ये आपकी अकेले की जर्नी है, तो खुद ही इस जर्नी को चलना होगा, ठीक है। भले ही कोई आज आपके साथ ना हो, लेकिन जब आप पावरफुल हो जाओगे इस साल के अंत तक, तब बहुत बड़ा कारवां आपके साथ होगा। आप इंडिपेंडेंट एनर्जी में आ जाओगे। पैसे के लिहाज से भी आपकी लाइफ में सक्सेस बनते हुए दिख रही है, लेकिन ये मार्च के महीने में मुझे नहीं दिखाई दे रही है, बल्कि ये आज जो कदम उठाओगे इससे आने वाले समय में आपके पैसों की बरकत आते हुए दिखाई दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पे पैसों को लेकर के थोड़ी सी एनर्जी आपकी लो आई है, क्योंकि अभी आप शुरुआत करते हुए दिखाई दे रहे हो। कोई बड़ी डील यहाँ पे नहीं दिख रही, लेकिन आप सक्सेस के रास्ते पर हो, ठीक है, सक्सेस के रास्ते पे हो। चलिए आपके लिए कुछ और एनर्जीज देख लेते हैं, क्या है आपके लिए और एनर्जीज। एक चीज़ और मैं देख रही हूँ यहाँ पे, जेमिनाई मिथुन राशि वालों, चिंताओं को पीछे छोड़ दीजिए, ज़्यादा बर्डन लेकर के मत चलिए चिंताओं का। सबकी चिंताएं आप लेकर के नहीं चल सकते हो। जिन्होंने जो गलत किया है उसको कहीं ना कहीं ख़त्म करके एक नई शुरुआत करनी है आपको, अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो। ओके, यहाँ पे है एम्परर की energy, seven of cup, king of sword, two of pentacle, the sun की energy and two of cup. तो यहाँ पे जो भी साझेदारी, बॉटम में कार्ड है नाइट ऑफ वेंस, ठीक है। यहाँ पे आपकी इच्छा शक्ति मजबूत होते हुए दिखाई दे रही है। साझेदारी में अगर कुछ काम करना चाहते थे तो यहाँ साझेदारी में भी आपके पार्टनर आपको मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। लव के लिहाज से भी महीना बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। फाइनेंशियली चीज़ें भी इनकम बढ़ते हुए दिख रही हैं। द एम्परर की एनर्जी, जैसे कि मैंने पहले कहा है कि ये फ्यूचर के आपकी एनर्जी, इस मार्च के महीने में जो आप कर्म करोगे इससे फाइनेंशियली या बिजनेस को लेकर के आपकी लाइफ में एक बड़ी डील आने वाले समय में बनते हुए दिखाई दे रही है। बस अपना टू डू लिस्ट बनाइए, चाहिए क्या आपको, हर चीज़ आपको मिलेगी, हर सपना आपको पूरा होगा। बस अपनी टू डू लिस्ट बनाइए और काम करते रहिए। लॉजिकल होकर के वर्क करना है। आप दो चीज़ों में अटक रहे हो तो लॉजिकल माइंड चलाइए, इंट्यूशन को सुनिए और जो रियलिटी पे है, जैसी सिचुएशन पे आपको डिसीजन लेना चाहिए। किंग ऑफ सोर्ड क्या है, ये सिचुएशन के हिसाब से डील करता है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहा है। इंट्यूशन के सुनने का मतलब ये नहीं है कि हमें इमोशनल होना है, हमें प्रैक्टिकल होकर के अपनी इनर विजडम पर ही फोकस करना। और ये किंग ऑफ सोर्ड क्या है, उसी को मुझे यहाँ पे आपकी लाइफ में हैप्पीनेस की, एक सक्सेस की एनर्जी भी दिखाई दे रही है। तो जो लोग जॉब को लिए ट्राई कर रहे हैं वो जॉब की यहाँ पे सक्सेस मिल रही है। यहाँ पे अगर कोई इनर चाइल्ड ट्रॉमा भी आपकी लाइफ में बराबर चल रहा था तो यहाँ पे इनर चाइल्ड ट्रॉमा भी हील होते हुए दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे कार मैनिफेस्टिंग की एनर्जी भी दिख रही है। अगर आप कोई कार लेना चाहते थे या कोई गैजेट लेना चाहते थे तो वो गैजेट आपको यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। एक सूरज उदय हो रहा है जो आपकी लाइफ में सक्सेस की ओर लेकर के जा रहा है। कुछ लोगों की यहाँ पे प्रेगनेंसी भी मैनिफेस्ट होते हुए दिखाई दे रही है। अगर आप मिथुन राशि के हो और प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हो तो प्रेगनेंसी के चांसेस बने हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे द सन है और फिर टू ऑफ कप्स, तो परिवार भी बढ़ते हुए आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कुछ पुराने इन्वेस्टमेंट किए थे तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट जो है ना आपका यहाँ मार्च के महीने में आपका रिटर्न होते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि वो आपको रिटर्न में मिलेगा, वो प्रॉफिट आपको मिलेगा। लेकिन यहाँ पे अपने प्लान्स जो है ना स्टेप टू स्टेप आगे बढ़ते रहना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है, भ्रम में नहीं पड़ना है, क्योंकि यहाँ पे भ्रम में पड़ रहे हो, भ्रम में नहीं पड़ना है, अपने प्लान के ऊपर वर्क करते रहना है। जितने जल्दी आप वर्क करोगे, जितना जल्दी स्टैंड अपने लिए लोगे, मार्च का महीना उतनी ही जल्दी आपके लिए ब्लेसिंग भरा रहेगा। क्योंकि क्वीन ऑफ वैंड्स है यहाँ पे बॉटम में, और सॉरी लास्ट में, और यहाँ पे हैंगमैन है। तो यहाँ पे डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, सोल्यूशन नहीं ले पा रहे हो, बस डिसीजन लो, सोल्यूशन के ऊपर फोकस करो, अपनी इनर विजडम पर फोकस करो, फिर आप क्वीन हो, ठीक है, फिर आप क्वीन हो, आपकी अपनी पावर है, ठीक है। चलिए कुछ आपके लिए एंजल मैसेज देख लेते हैं, क्या है आपके लिए angel message. Please divine, please universe guide कीजिएगा। मिथुन राशि के लिए क्या है एंजल के ब्लेसिंग या फिर विजडम। करेज एंड ब्रेवरी, तो जो भी आप वर्क करना चाहते हो लाइफ में उसके लिए बहुत सारा साहस लगेगा, और साहस लगने के लिए इस हैंगिंग एनर्जी से लगा निकलना पड़ेगा, तभी आप साहस लगा पाओगे। नेक्स्ट कार्ड है आपका स्पिरिचुअल ग्रोथ, स्पिरिचुअलिटी में ग्रोथ करना है, ठीक है। और जैसे मैंने कहा कैंडल मैजिक के ऊपर आप भी आप वर्क करते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। कैंडल, कैंडल मैजिक या फिर किसी स्पिरिचुअल वर्क के ऊपर, ठीक है। गार्डियन एंजल आपके साथ हैं, आपको वो प्रोटेक्ट कर रही हैं, तो किसी प्रकार के फियर में हो, किसी प्रकार के डर में हो, किसी एंजाइटी में हो, किसी चिंता में हो, बाहर निकल आओ, क्योंकि आपकी गार्डियन एंजल आपको प्रोटेक्ट भी कर रही हैं और गाइड भी कर रही हैं। नेक्स्ट कार्ड है आपका होली लव। यहाँ पे लव की वाइब्रेशन हाई है। एक कार्ड और था इनर चाइल्ड हीलिंग, यहाँ मैंने बात की थी, इनर चाइल्ड हील भी आपका होते हुए दिखाई दे रहा है। कुछ आंसर जो आपके लिए अभी बॉटम में नो है, ठीक है, जो अभी आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, आने वाले फ्यूचर में मिलेगा। तो यस, ये थी मेरी आपके लिए रीडिंग। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बाय।